Hey guys, welcome back to my channel. Friends, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही सुंदर से DIY जो कि हम बनाएंगे wall putty से, और मुश्किल से दस रुपये की wall putty हमारी इसमें यूज़ होने वाली है और उसके साथ यूज़ होने वाला है वेस्ट मटेरियल, कुछ पेंट लगेंगे और बस इतने सुंदर DIY बनके रेडी होंगे कि आप सोच नहीं सकते। आप इन्हें इंडोर में भी रख सकते हैं, आउटडोर में भी रख सकते हैं और आप चाहें तो इसे किसी को गिफ्ट भी दे सकते हैं। तो किससे बनाया है, कैसे बनाया है, और चलिए देख लेते हैं आज की वीडियो में। तो थोड़ी सी wall putty मैंने यहाँ पर ली है, फिर मैं ले रही हूँ यहाँ पर फेविकॉल। फ्रेंड्स, जब भी आप कोई DIY बनाएं तो फेविकॉल हमेशा अच्छे वाली लेनी है, लोकल कोई भी DIY आपको फेविकॉल नहीं लेनी है। थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें और गाढ़ा सा पेस्ट हम इससे रेडी कर लेंगे। लम्स नहीं होने चाहिए हमारी इस wall putty में। देखिए इस तरीके का होना चाहिए, जब आप इसे ब्रश या चम्मच पर रखें तो ये गिरे नहीं, इस तरीके से। ये हो गया है रेडी। और ये देखिए मेरे पास कुकी का एक container पड़ा हुआ है। साइज़ काफ़ी वाइड तो है लेकिन इसकी जो ऊंचाई है वो काफ़ी कम है। अब इसको हम ब्रश की हेल्प से बहुत ही मोटी सी लेयर इस पे हम लगा देंगे, चाहे ब्रश से लगाएं चाहे फिंगर से लगाएं। तो मैं टैप टैप करके लगा रही हूँ ताकि अच्छे से ये इस पर चिपक जाए और उसके बाद मैं इसको थोड़ा सा स्मूथ कर दूँगी। ज़्यादा फिनिशिंग देने की ज़रूरत नहीं है, हल्का सा इस तरीके से आपको रफ साइज़ को कर देना है। अब हम इसे दो से तीन मिनट के लिए ड्राई करना है और उसके बाद अपनी फिंगर से इसको इस तरीके से करना है। देखिए, और जैसे जैसे आप इस पर फिंगर लगाएंगे तो इस पर एक टेक्सचर सा बन जाएगा। और देखिए आप देख पा रहे हैं कितना ब्यूटीफुल सा टेक्सचर इसमें बन रहा है। अगर आप हाथों हाथ बनाएंगे तो फिर ये wall putty आपके हाथ पे चिपकेगी और टेक्सचर अच्छा नहीं बन पाएगा। तो इसी तरीके से धीरे धीरे फिंगर से करते हुए पूरे ही container पे हमें यही टेक्सचर बना लेना है। ये देखिए मैंने बना लिया है सारे पे। अब इसको हम ड्राई करने के लिए रख देंगे। पूरी तरीके से हो गया है ड्राई और देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। आप चाहे तो कोई भी कलर पेंट ना करें फिर भी बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन हम इसे थोड़ा सा और सुंदर बनाएंगे तो हम इस पे करेंगे पेंट। पेंट लिया है मैंने एक्रेलिक कलर, मैं कर रही हूँ येलो। आप अपनी पसंद से कोई भी ब्यूटीफुल सा कलर कर सकते हैं। पूरा ही इसको पेंट कर लेते हैं। पेंट करने के बाद ड्राई करेंगे और फिर उसके बाद हम थोड़ा सा और काम करेंगे इस पे और हमारा planter बनकर हो जाएगा रेडी।
ये देखिए, कलर होने के बाद इसका टेक्सचर जो है वो और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल सा नज़र आ रहा है और एक शाइनिंग आ गई है इस पर। पूरा ही मैंने ड्राई कर लिया है और इसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे लिया है पिंक कलर। अब उसको अपनी फिंगर पे लगाना है, थोड़ा सा पोंछ लेना है आपको, हल्का हल्का सा बस इस पर टैप टैप करना है इस तरीके से। आप इस जो ये वाला पोर्शन है आप इसको स्किप भी कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इसकी जगह और भी कोई डिज़ाइन बना सकते हैं जो आपको पसंद हो। हल्का हल्का सा मैंने कहीं कहीं इसको लगाया है। ये देखिए पूरा हो गया है रेडी और इसको ड्राई कर लिया है मैंने। अब इसमें डायरेक्ट प्लांट नहीं लगाएंगे फ्रेंड्स, क्योंकि इसमें फिर जंग लग जाएगा, तो हम इसमें कोई और छोटा सा container रख देंगे। और बस ये बन के हो गया है रेडी। और इस प्लांट में जब भी आप पानी दें तो इससे बाहर निकाल के दें और जब पानी उसका निकल जाए एक्स्ट्रा वाटर तब इसके अंदर रखें, नहीं तो ये आपका planter ख़राब हो जाएगा। और जो हमने पहला वाला planter बनाया है उसमें थोड़ा सा जो wall putty का पेस्ट है वो बच गया था, तो ये मेरे पास एक container पड़ा हुआ है, च्यवनप्राश का डब्बा है जो कि मैं उसे पहले यूज़ कर रही थी, पर अब इसमें से प्लांट निकाल दिया था मैंने और इसको भी हम बनाएंगे अब। तो सीधे सीधे स्ट्रोक देते हुए आपको इस पर मोटी सी लेयर लगा लेनी है wall putty की। अब ली है मैंने यहाँ पे सलाई जो कपड़े बुनने वाली होती है वो, और यहाँ पे बनाया है सर्कल। और फ्रेंड्स ये सर्कल जो है काफ़ी पतला सा लग रहा था, तो मैंने बाद में क्या किया इसके ऊपर यही जो wall putty का पेस्ट है उसकी एक मोटी सी लेयर लगाई और उसके बाद फिर मैंने इसी तरीके का राउंड इसके ऊपर दोबारा से बनाया। उसके बाद जो सलाई है या फिर कोई भी शार्प ऑब्जेक्ट, चाहे आप पेन ले लें चाहे कोई ब्रश का पीछे वाला हिस्सा ले लें, उसे इस तरीके से लाइनिंग आपको बना लेनी है और फिर इसको कर लेना है ड्राई। ज़्यादा दूर दूर नहीं करनी है, ज़्यादा पास पास नहीं करनी है ये लाइनें, बस इसको इस तरीके से सीधे सीधे स्ट्रोक देते हुए आपको रेडी कर लेना है। ये देखिए मैंने wall putty लगा के और उसके बाद सर्कल बनाए तो इसका काफ़ी ब्यूटीफुल सा लुक आ रहा है। आप भी सेम ऐसे ही करें। सूख गया है ये container. अब बारी आती है पेंट करने की। एक्रेलिक कलर लिया है और ब्राउन कलर लिया है। कोशिश की है कि जैसा ट्री होता है, ट्री का जो स्टेम ट्रंक होता है उसके जैसा इस पर कलर आए। तो आप बताइए आपको ये कलर कैसा लगा। ज़्यादा अच्छी पेंटिंग तो मुझे नहीं आती है, पर मैंने इसको सिंपल ही कर दिया है, लेकिन काफ़ी अच्छा लग रहा था ये सूखने के बाद। तो जल्दी जल्दी से इसको पेंट करते हैं, ड्राई करते हैं और फिर देखते हैं इसमें कि हमारा जो planter है कैसा बना है।
ये देखिए, पूरा ही container हो गया है पेंट और सच में बहुत ही ब्यूटीफुल ये लग रहा है। जितना सोचा नहीं था उससे ज़्यादा अच्छा लग रहा है। आपको कैसा लग रहा है फ्रेंड्स? इसमें पहले से एक होल बना हुआ है तो इसमें हम डायरेक्ट प्लांट लगा सकते हैं। ये देखिए, मैंने इसमें लगा दिया है एक आर्टिफिशियल प्लांट जो कि मैं दिवाली के टाइम पे लाई थी। अब आप इसे बाथरूम में रखें, बेडरूम में रखें, चाहे कहीं पर भी रखें। अब बारी आती है अगले container की, तो सॉरी अगले planter की। तो ये container लिया है मैंने, rasgulla का डब्बा है। दिवाली पे जितना भी वेस्ट मटेरियल था हमारे पास, मैंने कुछ नहीं फेंका, उसको सभी को रख लिया है स्टोर करके और धीरे धीरे मैं उनको यूज़ करके बनाती रहूँगी planter. तो wall putty मैंने ले ली है, पानी डाल के डो बनाया है बड़ा स्मूथ सा, और फिर उसकी सिर्फ छोटी छोटी सी बॉल्स बनानी है, फेविकॉल लगाना है। फेविकॉल हमेशा अच्छा वाला यूज़ करना है, नहीं तो आपका जो क्राफ्ट है वो अच्छा नहीं बनेगा। बस इसको चिपकाना है और ये देखिए एक स्केच है और इसके जो ऊपर वाला हिस्सा है उससे मैंने इसको निशान एक बना दिया है। आप चाहे तो अपनी मर्ज़ी से कोई भी निशान इसके ऊपर बना सकते हैं। इसी तरीके से सारे ही बॉल्स को लगाना है और उसके ऊपर बना देना है निशान। ज़्यादा दूर नहीं बनाना है, एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप नहीं करना है, पास पास लगाना है। चलिए एक दो और दिखाती हूँ मैं आपको। बहुत ज़्यादा फेविकॉल नहीं लगानी है, नहीं तो फेविकॉल नीचे बहने लगती है। आपको थोड़ी थोड़ी फेविकॉल लगानी है और ये बहुत अच्छे तरीके से चिपक जाएगा। ये लीजिए, देखिए फर्स्ट लेयर मैंने लगा ली है, तो मैं दिखाती हूँ आपको सारी ही जल्दी से लगा के। ये देखिए, और जो थोड़ा सा नीचे वाला पोर्शन है उस पर हम लगाएंगे थोड़ी सी और wall putty, बिल्कुल प्लेन करके। देखिए जैसे मैं लगा रही हूँ इस तरीके से। अगर आपकी तीन से ज़्यादा लाइनें आती हैं तो सारे में आप ऐसी ही लाइनें लगा सकते हैं। और मेरी लाइनें थोड़ी सी तीन बनने के बाद थोड़ी जगह बच गई थी, तो फिर मैंने सोचा कि मैं इसमें इस तरीके से प्लेन लगा देती हूँ। इसके बाद पानी लेना है और सिर्फ पानी लगा के इसको बिल्कुल स्मूथ सी लाइन बना लेना है। Wall putty के साथ काम करना फ्रेंड्स बहुत ही आसान है और इससे बने हुए क्राफ्ट बहुत ही सुंदर लगते हैं, बहुत ही महंगे दिखते हैं और काफ़ी अच्छे से चलती है ये, ख़राब तो होती नहीं है, लेकिन पानी से थोड़ा सा बचा के रखना पड़ता है क्योंकि ये वाटरप्रूफ नहीं होती है। बन के पूरा रेडी हो गया है, ड्राई कर लिया है अच्छे तरीके से। बारी आती है अब पेंट करने की। फिर से लिया है एक्रेलिक कलर और कलर लिया है मैंने ब्लैक। जल्दी से इसको कर लेते हैं पेंट।
कोई भी जगह नहीं छोड़ देनी है हमें इसमें और बिल्कुल से ब्लैक इसको कर देना है। आप चाहे तो कोई और कलर यूज़ करें, चाहे तो सेम ऐसा ही यूज़ कर सकते हैं जैसा मैं कर रही हूँ। ये देखिए पूरा हो गया है पेंट और मैंने इसे पेंट करने के बाद कर लिया है ड्राई। बारी आती है अगले काम की, तो ये लिया है मैंने ब्लू कलर का मेटेलिक कलर, सारे ही एक्रेलिक कलर यूज़ किए हैं। और कई बार कमेंट आते हैं कि आप कौन सा कलर यूज़ करते हैं, तो मैं हमेशा ही अपनी वीडियो में दिखाती हूँ, जो भी मैं कलर पेंट यूज़ करती हूँ सभी मैं दिखाती हूँ फ्रेंड्स। बस आप ध्यान से वीडियो देखिए, आपको सारी ही चीज़ें इसी वीडियो में पता चल जाएगी। तो फिंगर से मैं इसको कर रही हूँ कलर, ब्रश से नहीं करना है, स्पॉन्ज से नहीं करना है। फिंगर से काफ़ी अच्छा लग रहा था तो फिंगर पे ज़्यादा पेंट नहीं लगाना है, ज़रा सा लगाना है और उसको थोड़ा सा पोंछ देना है। उसके बाद इस तरीके से आपको लगाना है। देखिए ब्लू कलर बहुत ही ब्यूटीफुल सा लग रहा था फ्रेंड्स, और सॉरी लग रहा है। देखिए आप कितना अच्छा लग रहा है। अगर आपको ये अच्छा नहीं लगा तो आप मुझे कोई और कलर कॉम्बिनेशन बताएं ताकि मैं अपने नेक्स्ट container पे यूज़ कर सकूं। बन के हो गया है रेडी और सच में बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। कोई नहीं बोलेगा फ्रेंड्स ये अपने हाथ से बनाया है। इंडोर में रखेंगे तो बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा। अगर आप इसको किसी को गिफ्ट देंगे तो आपके फ्रेंड भी खुश हो जाएंगे कि आपने उन्हें अपने हाथ से बहुत प्यार से बना हुआ एक गिफ्ट दिया है। तो कोई छोटा container इसमें रख दें, अरे ये तो बड़ा हो गया, तो कोई नहीं, मैं दूसरा planter इसमें लगा देती हूँ इस तरीके से। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना। तीनों ही container हो गए हैं रेडी। आपको कौन सा सबसे ज़्यादा अच्छा लगा फ्रेंड्स, आप मुझे कमेंट करके बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं, आप आगे भी मेरे चैनल से जुड़े रहना चाहते हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन को कर लें प्रेस, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। चलते हैं, मिलते हैं किसी और वीडियो में। तब तक के लिए good bye, happy gardening, thanks for watching.